Welcome to Edukativ.
Hello friends, welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है Edukativ. और आपके लिए फिर से आ चुकी है बहुत बड़ी खुशखबरी जिसका आप बहुत समय से इंतजार कर रहे थे। आपके कमेंट पे कमेंट आ रहे थे कि मैम हमारी लिस्ट कब आएगी, तो लीजिए आपका इंतजार हुआ खत्म और आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। अभी अभी जारी हुई है आपकी लिस्ट, स्कूल अलॉट हो चुके हैं। किन किन साथियों को स्कूल अलॉट हुए हैं, किस किस सब्जेक्ट के हुए हैं, पूरी जानकारी मैं दूंगी आपको इस वीडियो में। तो बने रहिए पूरी वीडियो में और पूरी वीडियो जरूर देखकर जाइए, क्योंकि आपके स्कूल का नाम आपको बताने जा रही हूँ कि आपकी ज्वाइनिंग कहाँ होने जा रही है। तो देखिए पूरी वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए हम आ चुके हैं एडुडेल की साइट पर। यहाँ पर आप जैसे ही लिखेंगे edudel dot N I C dot in, तो ये आपकी साइट हो जाएगी ओपन और यहाँ मिलने वाली है आपको अपनी लिस्ट। यहाँ आ गया आप पब्लिक सर्कुलर वाले सेक्शन में। तो यहाँ जैसे मैंने क्लिक किया, आप देखिए अभी थोड़ा सा मतलब सभी लोग देखने लगे हुए हैं तो टाइम लग सकता है थोड़ा सा। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये regarding allocation of school to the guest teacher for the post of TGT natural science, तो नेचुरल साइंस वालों की दिखा देती हूँ सबसे पहले मैं। ये देखिए मैंने ओपन की ये लिस्ट और ये ओपन हो चुकी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स आपके सामने है ये लिस्ट। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिखाई हुई है, किस बेस पर आपकी ये लिस्ट बनाई गई है। टेंथ के टेन परसेंट, ट्वेल्थ के ट्वेंटी परसेंट, ग्रेजुएशन के फोर्टी और बीएड के थर्टी परसेंट, टोटल हो गए आपके हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ कैटेगरी वाइज मैं आपको लिस्ट दिखाऊंगी, ध्यान से देखते जाइए फ्रेंड्स, कोई लिस्ट मिस ना हो जाए। तो सबसे पहले है यहाँ जनरल कैटेगरी, जिसमें आपकी जो लिस्ट बनाई गई है ऐसे बनी हुई है। सीरियल नंबर है सबसे पहले, फिर एप्लीकेशन आईडी है जो आपको अलॉट हुई है, फिर नेम ऑफ एप्लीकेंट, फिर कैटेगरी, फिर आपके एकेडमिक रिजल्ट दिया हुआ है, उसके बाद जो आपको स्कूल अलॉट हुआ है उसका नाम है, फिर उसकी आईडी है जो स्कूल है आपका। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर रविंद्र आर्या जो फर्स्ट कैंडिडेट हैं, इनका सिलेक्शन हुआ है, इनको स्कूल अलॉट हुआ है। तो यहाँ पर आप देखते जाइए किस किस को स्कूल अलॉट हुआ है। और रिजल्ट सबसे पहले मेरिट है यहाँ पर बनी हुई है, रिजल्ट में 89.056 पर बनी हुई है। और ये अम्बेड डॉक्टर अंबेडकर नगर सेक्टर फोर एसबीवी स्कूल है ये। तो यहाँ पर देखिए आपका नाम कहाँ पर है, तो मैं आपको दिखा रही हूँ सारी लिस्ट बारी बारी से देखते जाइए आप लोग। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सभी जनरल कैटेगरी के ही नाम चल रहे हैं यहाँ पर।
यहाँ पे कुछ शायद मिक्स भी किए हुए हैं इन्होंने, तो यहाँ देख लीजिए आपके, ये देखिए पूरा का पूरा रिजल्ट है आपका, स्कूल अलॉट हुए हुए हैं। ध्यान से देखते जाइए लिस्ट को, आपका नाम मिस ना हो जाए। ढूंढिए अपना नाम, आपका नाम कहाँ पर है। जिन जिन साथियों के नाम है उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत बधाई, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स को यहाँ पर स्कूल अलॉट हुए हैं और कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली आपको ज्वाइनिंग में भी, क्योंकि उसके आगे का प्रोसीजर भी मैं आपको बताने वाली हूँ। देख लीजिए फ्रेंड्स, ये आपकी लंबी चौड़ी लिस्ट, ध्यान से देखते जाइए फ्रेंड्स, किसी का नाम मिस ना हो। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी स्क्रॉल इसलिए कर रही हूँ क्योंकि लिस्ट बड़ी लंबी है। अब ये आ चुकी है ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी जो कैटेगरी है उसमें देख लीजिए कितने कैंडिडेट्स है। सेम ऐसे ही आपको लिस्ट देखनी है, serial number, then application ID, name of applicant, फिर रिजल्ट है, फिर स्कूल जो अलॉट हुआ हुआ है वो है आपका, फिर आईडी है स्कूल की। तो देखिए यहाँ पर भी आपके कितने कैंडिडेट्स हैं, यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ आपको। ओबीसी कैटेगरी में भी काफ़ी सारे कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं। तो टीजीटी की लिस्ट काफ़ी अच्छी बनी है, काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट सिलेक्ट किए हैं। पीजीटी में जो लिस्ट आई थी उसमें काफ़ी कम सिलेक्ट किए थे कैंडिडेट, और कुछ जो कैंडिडेट सिलेक्ट नहीं हो पाए थे उनकी नाराज़गी भी थी यहाँ पर। तो ये लिस्ट तो आपकी काफ़ी अच्छी आई हुई है। 195 कैंडिडेट हैं ओबीसी के कैटेगरी के, और एससी कैटेगरी में भी देख लेते हैं कितने कैंडिडेट हैं। सेम आप अपना ऐसे ही देखते जाइए रिजल्ट, स्कूल कहाँ मिला हुआ है ये देख लीजिए। ये आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना है, मैं आपको बताऊंगी कि इसका फिर आपको क्या बेनिफिट होता है। तो ये देख लीजिए, ये जो कैटेगरी वाइज लिस्ट है ये भी काफ़ी लंबी है। तो इस कैटेगरी में भी आपके one zero eight, one hundred eight जो कैंडिडेट हैं वो सिलेक्ट हुए हैं। फिर है एसटी कैटेगरी, इसमें भी काफ़ी लंबी लिस्ट है फ्रेंड्स। ये देखिए जरा, बहुत लंबी लंबी लिस्टें हैं आज तो, बहुत ही खुशी की बात है। उसके बाद है यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, इसमें भी लंबी लिस्ट है आज तो। बहुत अच्छी बात है ये आप सभी के लिए कि आपके जो कैंडिडेट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा सिलेक्ट हुए हैं। अब लास्ट में है शायद पी डब्ल्यू डी कैटेगरी, तो इसमें भी आप नाम देखिए, अपना स्कूल का नाम देखिए, आईडी देखिए और नोट कर लीजिए ध्यान से। और जब आप पूरा का पूरा ये लिस्ट देख लेंगे तो उसके बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, उनकी मैं पूरी की पूरी प्रोसीजर बताऊंगी आपको लास्ट में। तो ये लिस्ट मैं आपको दिखा देती हूँ। अभी आप ये लिस्ट देखिए और दूसरी लिस्ट आपको दिखाने वाली हूँ इसलिए। तो ये लिस्ट हो गई कंप्लीट यहाँ पे। अब मैं दिखाती हूँ आपको दूसरी लिस्ट कौन सी आई है और किस सब्जेक्ट की आई है। तो फिर से मैंने ये ओपन कर लिया है और दूसरी लिस्ट भी ऐसे ही सेम आपको चेक करनी है। ये देख लीजिए, पब्लिक सर्कुलर पे जाइए, और सेकंड नंबर पे आपकी आई हुई है टीजीटी मैथ की लिस्ट। तो इसको भी देख लेते हैं एक बार कि कितने कैंडिडेट्स यहाँ पर आए हुए हैं, कितने सिलेक्ट हुए हैं, तो पूरा दिखा देती हूँ मैं आपको, प्रॉब्लम कोई नहीं है। देखिए आज 14 है, 14 जनवरी, और सेम आपको ऐसे ही यहाँ पे लिस्ट चेक करनी है। वेटेज दिया हुआ है मार्क्स का, वही टेंथ के टेन परसेंट, ट्वेल्थ के ट्वेंटी परसेंट, ग्रेजुएशन के फोर्टी, बी एड के थर्टी और टोटल हो गए हंड्रेड परसेंट। तो जनरल कैटेगरी की लिस्ट है फ्रेंड्स, इसमें भी आपको serial number, application ID, name of applicant, category और फिर आपका रिजल्ट, स्कूल एलोकेट जो हुआ है वो और उसकी आईडी। तो ऐसे ही चेक करते जाइए आप अपनी लिस्ट को। इसमें भी थर्टी वन पेजेस की आपकी लिस्ट है, तो देखते जाइए फ्रेंड्स। मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें लास्ट जो नंबर है वहां तक लेकर जाऊंगी, पूरी लिस्ट दिखाऊंगी, कुछ मिस नहीं होगा। तो आप चेक करते जाइए लिस्ट को पूरी को, ये देखते जाइए। बहुत बहुत बधाई उन सभी कैंडिडेट्स को जो यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं, जिनको स्कूल अलॉट हुए हैं। तो फ्रेंड्स ये लिस्टें बहुत अच्छी बनी हैं, बहुत अच्छे से कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं। इसमें यहाँ कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको। स्कूल का नाम देख लीजिए ध्यान से, आईडी देख लीजिए, लास्ट तक मैं आपको ले जाने वाली हूँ। देखिए फ्रेंड्स कितने कैंडिडेट्स सेलेक्ट हुए हैं, काफ़ी अच्छी लिस्ट बनी है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया ये लिस्ट है। क्योंकि बहुत सारे मेरे साथियों के नाम आज आ गए हैं तो मुझे भी बहुत खुशी है। उनके नए साल जो की जो शुरुआत है वो अच्छी होने जा रही है। इस लिस्ट के माध्यम से उनको जॉब मिल गई है। अब है ओबीसी कैटेगरी की लिस्ट, तो इसमें देख लीजिए यहाँ पर कितने कैंडिडेट्स हैं। ये भी आपको सेम चेक करनी है, फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है अगर आपको तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए ही है, आपके क्वेश्चंस आए वहां पर और मेरे आंसर। तो पूछिए अगर कोई क्वेश्चन आपके मन में है या कोई डाउट है, कैसे आपको जाना है, कब रिपोर्टिंग करनी है, कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, तो उसके बारे में पूरी मैं एक वीडियो अपलोड करती हूँ और मैंने कर भी रखी है और अभी लास्ट में भी आपको बताने वाली हूँ। तो ये है आपकी बहुत बड़ी लिस्ट। अब एससी कैटेगरी की लिस्ट, इसमें भी देख लेते हैं कितने कैंडिडेट्स हैं। इसमें हैं आपके, आ, देखते जा रहे हैं हम, अभी चल रहे हैं लिस्ट को लास्ट तक देखेंगे। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हैं फ्रेंड्स, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका नाम जरूर देखिए आप अपना। अभी यहाँ है 144 कैंडिडेट्स, वेरी गुड। अब है एसटी कैटेगरी, इसमें भी देख लेते हैं, इसमें भी कैंडिडेट्स काफ़ी अच्छे सेलेक्ट किए गए हैं, काफ़ी लंबी लिस्ट डाली है। 75 कैंडिडेट्स हैं यहाँ और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के भी लिस्ट शुरू हो चुकी है। देखते जाइए फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, ये मेरा वादा है। आप जाएंगे कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अपने डॉक्यूमेंट रेडी करके ले जाइए। अब ये पीडब्ल्यू कैटेगरी है, इसमें भी काफ़ी कैंडिडेट्स हैं यहाँ पर, तो देख लीजिए लास्ट कैटेगरी है यहाँ लिस्ट के हिसाब से। तो ये होगी आपकी पूरी लिस्ट। और अब मैं बताती हूँ कि आपको विद इन फाइव वर्किंग डेज में आपको जो भी स्कूल यहाँ पे दिए हुए हैं वहाँ पर जाके रिपोर्ट करना है। बिल्कुल ध्यान से जो स्कूल दिए हैं उनको नोट कर लीजिए, नाम को, उनकी आईडी नोट कर लीजिए, क्योंकि बाद में आपको कोई दिक्कत ना हो। और पाँच दिन के अंदर आपको ज्वाइन करने के लिए जाना है, रिपोर्टिंग करनी है और अपने सारे डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। बहुत ज़रूरी बात, कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं पूछेंगे आप, तो डॉक्यूमेंट में आपको जो मैं बताऊंगी उनकी आपको ओरिजिनल और साथ में एक सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी का पूरा सेट बना के लेके जाना है। तो सबसे पहले आपका print out of online filled application form bearing signature and date, तो जो आपने फॉर्म फिल किया था उसका एक प्रिंट आउट निकलवा के ले जाना है। उसके बाद टेंथ क्लास की, ट्वेल्थ क्लास की, ग्रेजुएशन की और बीएड की मार्कशीट और डिग्रीज लेके जानी है। उसके बाद है S C, S T, O B C, E W S certificate अगर कोई है आपका तो, और अगर ओबीसी का सर्टिफिकेट है तो वो आपका इशूड होना चाहिए जीएनसीटी दिल्ली के द्वारा। उसके बाद डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है, अगर एप्लीकेबल है तो वो लेकर जाएंगे आप। वैलिड सीटेट सर्टिफिकेट, बहुत जरूरी बात है कि आपका जो वैलिड, बिल्कुल अभी जिसकी एक्सपायरी डेट नहीं है, वो जो वैलिड है अभी तक, उसको लेके जाएंगे आप सर्टिफिकेट को। Creamy layer certificate in case of OBC candidate, अगर आपका क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट है तो वो लेके जाएंगे। टू फोटोग्राफ्स, अपने आप टू फोटोग्राफ्स लेके जाइए। फोटो आइडेंटिटी प्रूफ, जिसमें आप आधार कार्ड लेकर जाइए, सबसे बढ़िया है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर एड्रेस प्रूफ, इसमें अपना कोई भी आप एक एड्रेस प्रूफ ले जा सकते हैं। तो आप लेकर जाइए सारे डॉक्यूमेंट, उनको लेके आप रिपोर्टिंग कीजिए स्कूल में, आपको कोई दिक्कत नहीं है होगी, आपका वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरीफाई किए जाएंगे। और कोई भी अगर मन में डाउट है जाने से पहले तो बिल्कुल पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आपके मन में कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिए, और ये भी बताइए मुझे कि और कौन से टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं, तो वो वीडियो आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड, अगर हेल्पफुल लगी है आज की वीडियो, अच्छी लगी है आपको थोड़ी सी भी, तो लाइक तो ज़रूर बनता है। और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ जो इंतजार कर रहे हैं, कितने कैंडिडेट्स हैं ना, सभी वेट कर रहे हैं, उनके साथ शेयर कर लीजिए इस वीडियो को, फटाफट से शेयर कीजिए। और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए, ऑल का बटन दबाइए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे और खुशखबरी आप तक सबसे पहले पहुंचा सकूं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, एक बढ़िया खुशखबरी के साथ, अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।